नमस्कार, मैं डॉक्टर ईतू सिंह आपका अपने चैनल अर्थात में स्वागत करती हूँ। हम पढ़ रहे हैं डॉक्टर तुलसीराम की आत्मकथा मुर्दहिया। अब तक मैंने मुर्दहिया के तीन अध्यायों का पाठ किया है। इन सभी अध्यायों के पाठ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आज हम पढ़ेंगे अध्याय चार, जिसका शीर्षक है मुर्दहिया के गिद्ध तथा लोकजीवन। दो भागों में ये अध्याय समाप्त होगा। पांचवी पास करने के समय अकाल अपनी विभीषिका की चरम सीमा पर था। पांचवी के सभी बच्चों को फाइनल परीक्षा के लिए सात मील दूर बबुरा धनहुआ गांव नामक गांव के स्कूल जाना था। वहां एक दिन का पड़ाव था। उन दिनों पांचवी की कक्षा के लिए जिला केंद्र आजमगढ़ से एक अधिकारी आया करते थे, जिन्हें डिप्टी साहब ही कहा जाता था। परीक्षा बड़ी कड़ाई के साथ होती थी। चैत बैशाख का महीना था, बड़ी कड़ाके की गर्मी थी, वह भी अकालिया दुखदाई। बाबू परशुराम सिंह ने सभी बच्चों से कहा कि परीक्षा स्थल पर एक दिन रुकना है, किंतु वहां खाने की कोई व्यवस्था नहीं होगी, अतः अपने अपने घर से खान पान लेकर चलना होगा। वह भी तड़के सूर्योदय से पहले ब्राह्म मुहूर्त में। दलित छात्रों के लिए यह इम्तिहान बड़ा कठिनाई वाला था, किंतु ज्ञान की कमी से नहीं, बल्कि खान पान की कमी से। समूह में रहते हुए बबुरा धनहुआ के उस परीक्षा केंद्र पर कुछ सम्मानजनक भोजन की आवश्यकता तो अवश्य थी, किंतु दलितों के लिए पूर्ण रूप से असंभव। अतः मेरे जैसे तमाम दलित छात्र वही महुए का लाटा और तथा चोटे में सने सूखे सत्तू की गठरी लिए चल पड़े। हेडमास्टर साहब के आदेश से हम लाइन बनाकर सैनिकों की तरह परेड करते हुए सात मील का रास्ता तय करके इम्तिहान स्थल पर पहुंचे थे। हमारा वह अभियान माओ त्से तुंग के उस ऐतिहासिक लॉन्ग मार्च से कम नहीं था, क्योंकि उसमें भी तो वही लाटा सत्तू वाले ही लोग शामिल थे। वहाँ कोई अन्य, कई अन्य स्कूलों के छात्र भी परीक्षा देने विभिन्न दिशाओं से आए थे। हम दोपहर होने से काफ़ी पहले पहुंच गए थे। लिखित परीक्षा दोपहर बाद शुरू होने वाली थी, इसलिए काफ़ी समय बचा हुआ था लाटा सत्तू खाने के लिए। घर से चलते समय बुढ़िया दादी ने कहा था कि बबूरा धनहुआ पहुंचते ही किसी पोखरा या पोखरी ढूंढकर मैं नहाकर गांव की देवी चमरिया माई की विनती करते हुए उन्हें धार पुजौरा चढ़ाने की मनौती मांगूं, ताकि इम्तिहान में पास हो जाऊं। दादी द्वारा दिया गया कोई भी फतवा मेरे लिए हमेशा जा, जादू का काम करता था, इसलिए उसे न मानने का कोई सवाल ही नहीं था। उस स्कूल के पास खेतों की मेड़ पर कुछ औरतें घास ढूंढकर छील रही थीं।
मुझे लगा कि वे अवश्य मजदूर नहीं होंगी, इसलिए बेझिझक मैंने उनसे पूछा कि यहाँ कहीं पोखरा है कि नहीं। उनसे पता चला कि एक बहुत गहराई वाला पोखरा पश्चिम दिशा में आधा मील दूर है, जो चारों तरफ के भीटों पर बड़े बड़े पेड़ों से घिरा है। मैं उसी दिशा में पोखरे की तलाश में भीटों वाले बड़े बड़े पेड़ों को ढूँढने लगा। कुछ दूर चलने पर सामने देखा कि चतुर्भुज की आकृति में घसियारियों द्वारा बताई गई पेड़ों की झुरमुट साफ झलकने लगी। तभी सामने से एक छात्र आते दिखाई दिए। वे बबुरा धनहुआ के पास के ही रहने वाले थे, किंतु हमारे शेरपुर कुटी के हाई स्कूल में नवी कक्षा में पढ़ते थे। उस स्कूल के अधिकतर छात्र किसी भी कक्षा के छात्रों को पहचानते पहचानते थे। अतः पोखरे की तरफ से आते हुए रामचरण यादव जी मुझे देखकर बोल पड़े, आज तक कोनो काम ना हुई, एक कनवा सामने पड़ी गई। इसके बाद उन्होंने तेज आवाज़ में कहा, कहवा जाता हुए रे कनवा? मैंने पोखरे में नहाने जाने की बात कह दी। इतना सुनते ही उन्होंने उसी शेरपुर कुटी की रामलीला के ऋषि परशुराम की तरह रौद्र मुद्रा चाटा तानते हुए आदेश दिया, जल्दी से भाग चमार कहीं का, बड़कन लोगन के पोखरा में तू नहीं बे। रामचरण की इस रौद्र मुद्रा से मैं भयानक रूप से डर गया। ऐसा लगा मानो वे अपनी आंखों से ही मुझे खा जाएंगे। इसलिए उस अनजान शहर जगह पर मैं डरकर दौड़ते हुए इम्तिहान स्थल की ओर भागा था। इम्तिहान के कुछ घंटे पहले हुई इस घटना ने मेरा मनोबल टूट गया था। उधर दादी द्वारा बताई गई चमरिया माई की मनौती की चिंता से घबरा गया था। सोचता था कि बिना नहाए मनौती कैसे मानूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अकाल की विभीषिका में कहीं पानी का स्रोत नजर नहीं आ रहा था। संयोगवश बबुरा धनुहा के स्कूल के प्रांगण में एक नल हैंडपंप गड़ा हुआ था। डर के मारे हम उसे नहीं छूते थे। मुझे बड़ी राहत मिली जब मेरे पाथी सहपाठी संकठा सिंह ने नल चलाकर मेरे हाथ पैर धुलवाया। मैंने किसी को कुछ नहीं बताया। चुपके से थोड़ी दूर एक स्थित दूर पर स्थित एक ताड़ के पेड़ की आड़ में बैठकर चमरिया माई के थान की दिशा में देखते हुए मैंने धार पुजौरा की मनौती माना। किंतु रामचरण यादव का वह रौद्र रूप मेरे दिमाग में बड़ी गहराई से अटक गया था। लगता था कि इम्तिहान में फेल हो जाऊंगा। मन में दुर्भावना उफनती थी कि यदि क्षमता होती तो बदला जरूर लेता। हकीकत में सब कुछ असंभव था। बचपन की असहाय यादों में यह भी एक ऐसी ही याद थी जो बरसों तक मेरे दिमाग में हरदम कुरेद को हरदम कुरेदती रहती। किंतु इसके लगभग दो दशक बाद जब महाकवि शूद्रक का सदाबहार नाटक मृच्छकटिकम मिट्टी की गाड़ी के आठवें अंक को पढ़ने का मौका मिला तो सारी दुर्भावना हमेशा के लिए मिट गई। नाटक का प्रमुख पात्र नायिका वसंत सेना का प्रेमी चारुदत्त एक बौद्ध भिक्षु को रास्ते में आता देखकर बोल पड़ता है, कथम अभिमुखम न अभ्युदयिकम श्रमणकम दर्शनम। अर्थात बौद्ध भिक्षु का सामना हो गया, अब अवश्य ही अनिष्ट होगा। अनिष्ट समझकर चारुदत्त तो चला जाता है, किंतु नाटक का दूसरा पात्र राजा का साला संस्थानक जब तथा शकार जब बौद्ध भिक्षु को देखते हैं तो वे अनिष्ट होने की कल्पना से आग बबूला हो जाते हैं। वह भिक्षु पोखरे से नहाकर लौटते हुए लुटेरी इंद्रियों से सबको सचेत रहने तथा सबके कल्याण की बात कहता आ रहा था। फिर भी शकार क्रोधित होकर कहता है कि जिस तरह शराब खाने में चिखना के लिए मूली तोड़ी जाती है, मैं वैसे ही तेरा सिर तोड़ता हूँ। जब बौद्ध भिक्षु यह कहता है, था अदम पसिद्दु उपासके, अर्थात गुस्सा मत करिए उपासक, मैं आपका स्वागत करता हूँ, तो शकार उसे गाली समझता है और वह बौद्ध भिक्षु को मारने लगता है। साथ ही यह भी कहता है कि जिस तालाब को राजा ने कुंतों कुत्तों और सियारों के पानी पीने के लिए खुदवाया था, उसमें तुम अपनी दुर्गंधित काया तथा गंदे चीवर को धोकर आ रहे हो। अंततोगत्वा बौद्ध भिक्षु सबके कल्याण की बात कहते हुए चला जाता है, किंतु उसकी हर बात को वे गाली ही समझते हैं। जाहिर है प्राचीन काल में वैदिक हिंसावादियों द्वारा चलाए जा रहे बौद्ध विरोधी अभियान के दौर में लिखे गए इस नाटक में जाति व्यवस्था विरोधी बौद्धों को अपशकुन समझा जाता था। उस जमाने में वैदिकों की बौद्धों के बारे में यह आम अवधारणा थी, जिसकी अभिव्यक्ति मृच्छकटिकम में एक सौंदर्य शास्त्रीय विधा में शूद्रक ने की है। बबुरा धनहुआ के पोखरे पर पहुंचने से पहले जो कुछ मेरे साथ उस अकाल की कड़की में हुआ, उसमें रामचरण भैया मेरे आधुनिक शकार ही थे। यदि मैं उस समय मृच्छकटिकम के उस बुद्ध बौद्ध भिक्षु के बारे में जानता होता तो शायद उतनी पीड़ा की अनुभूति नहीं होती। किंतु दो दशक बाद जब बौद्ध दर्शन मेरे रोम रोम में घर कर गया था, तो मृच्छकटिकम से अवगत होने पर मुझे ऐसा लगा कि मानो सदियों पूर्व लिखे गए इस नाटक में वह बौद्ध भिक्षु मैं ही था। इस घटना ने उस पुरानी पीड़ा से मुझे मुक्त कर दिया और मुझे लगने लगा कि वैसी दुर्घटनाएं बदले की भावना से नहीं बल्कि वैचारिक चेतना से ही रोकी जा सकती हैं। जो भी हो, उस ताड़ के पेड़ की आड़ में उदास बैठा चमरिया माई को मनौती मनाते हुए मैं बड़ी देर तक रोया था। आंख पोंछते पोंछते मेरे दोनों हाथ अच्छी तरह धुल गए थे। अब शकुन या अनिष्टकारी होने की यह एक असहाय पीड़ा थी। इसी माहौल में मैं पांचवी कक्षा की परीक्षा में शामिल हुआ। रात में अन्य दलित छात्रों के साथ स्कूल के बाहर मैदान में अंगोछा बिछाकर मौन रुदन के साथ सोया। सोने या रोने से पहले वही लाटा सत्तू काम आया। दूसरे दिन अंतिम परीक्षा पीटी यानी व्यायाम से संबंधित थी। इसके तहत गणित दौड़ सबसे अंत में आयोजित हुई। कुछ जबानी सवाल पूछे जाए गए। मैं उत्तर के साथ जब विजय रेखा की तरफ दौड़ा तो मुझे लगा कि रामचरण यादव मुझे मारने के लिए मेरे पीछे दौड़ रहे हैं। इसी कल्पना ने मुझे सबसे पहले विजय रेखा पर खड़ा कर दिया। मेरे स्कूल और सार, के सारे अध्यापकों ने जोरदार तालियां ठोकी। शाम को पांचवी का रिजल्ट घोषित किया गया। उस परीक्षा स्थल पर मैं प्रथम घोषित हुआ। उस दिन हेडमास्टर परशुराम सिंह अत्यंत गदगद हो गए। वे दुखित भाव से बोले, आगे तुहार साथ छूट जाई।
जाहिर था कि पांचवी के बाद अगले दर्जे, दर्जा की पढ़ाई के लिए अलग स्कूल था। हम पुनः उसी परेड की मुद्रा में चलते हुए अपने अपने गांव वापस आ गए। दूसरे दिन दादी की हिदायत पर मनौती के अनुसार चमरिया माई के थान पर जाकर मैंने धार पुजौरा चढ़ाया। सन उन्नीस सौ उनसठ की गर्मियों में संपन्न इस परीक्षा के बाद दो महीने से ज़्यादा समय की छुट्टियां थी। अकाल की गर्मी चरम सीमा पर थी, साथ ही सारी समस्याएं भी वैसी ही थीं। मेरे पिताजी बार बार मुझे समझाते रहे कि बेटा अब बहुत पढ़ाई हो गई। वे यह भी कहते रहे कि अब बहुत ज़्यादा दिन तक उनसे हरवाही नहीं होगी, अब तो के हरवाही करे के पड़ी। ऐसा सुनकर मैं दहल जाता था। मुझे बड़े सबसे बड़ी चिंता इस बात की होती थी कि छठी कक्षा कक्षा से अंग्रेज़ी की पढ़ाई शुरू होने वाली थी। उन दिनों अंग्रेज़ी जानने वालों को बहुत महान समझा जाता था। यहाँ तक कि अनपढ़ गांव वालों के बीच अंग्रेज़ी की ऐसी सनक थी कि यदि कोई खड़ी बोली में भी फर्राटे के साथ बात करता तो वे कहने लगते, अरे भैया इतर अंग्रेजी बुकत हुए। इस आम प्रचलित सनक ने मुझे भी अंग्रेजी सीखने के प्रति सनकी बना दिया था। किंतु पढ़ाई छूट जाएगी, अंग्रेजी सीखने से वंचित हो जाऊंगा तथा हरवाही करनी पड़ेगी, इस कल्पना मात्र से मैं घोर चिंता में डूब जाता था। दादी हमेशा कहती रहती थी कि खूब पढ़ी के अंग्रेज जैसन बनी जा। दादी की ऐसी बातों से मुझे बहुत राहत मिलती थी। सबसे ज़्यादा भरोसा इस बात का था कि दादी की जिन बिस्टौरियों की भरकी में भरकर ज़मीन में गाड़ दी है, उसे वह पढ़ाई के लिए मुझे दे देंगी। किंतु इस संभावना के बावजूद डर इस बात का था कि यदि घर वाले स्कूल छुड़ा दिए तो बिस्टौरिया किसी काम नहीं आएगी। अपरंपार तनाव से मैं ग्रस्त हो गया था। इसी बीच काव्य शैली वाले वही जोगी बाबा ने हमारी बस्ती आकर हमारे घर के पास नीम के पेड़ के नीचे खड़ा होकर बम बम लहरी का जोरदार नारा लगाया। पास स्थित बच्चे बूढ़े वहां आने लगे। एक लड़के ने मेरे घर के सामने बेला, हे तुलसी बा जोगी बाबा आयल हुए। इतना सुनते ही जोगी बाबा ने गाया, जैसन कहत बाड़ा तुलसी वैसन दुखवा में जब झुलसी, बड़ ससतिया सहबा हो रामा, बड़ ससतिया सहबा राम। इसी बीच पड़ोस में ए रहने वाले बलराम भैया ने कह दिया कि हे बाबा, ये पांचवी पास हो गए। इसके बाद जोगी बाबा ने गाया, जैसन भैला पांचवी पास वैसन नौकरी के नहीं आस, बड़ ससतिया सहबा रामा, बड़ ससतिया सहबा राम। जोगी बाबा के इस काव्य यथार्थ ने मुझे एकाएक झकझोर दिया। घबराहट में मेरे मुंह से निकल पड़ा कि हे बाबा, कोनो वरदान दे दा। एक बार फिर जोगी बाबा सुरीले हो गए, जैसन मंगला तू वरदान वैसन जानी तो ही जहान, बड़ ससतिया सहबा राम, बड़ ससतिया सहबा राम। जोगी बाबा के ये तीन छंद मुझे आशा निराशा की रसरी में लपेट कर आगे पीछे दो विपरीत दिशाओं में खींचने लगे। ऐसा लगता था कि मानो मेरा अस्तित्व चिथड़े चिथड़े होकर दो भागों में बंटने लगा हो।
थोड़ी देर बाद जोगी बाबा साधुओं वाला अपना लमका चिमटा बजाते हुए बम बम लहरी की ध्वनि के साथ अपनी झोपड़ी की ओर चल पड़े और मैं उन्हें दृश्य पटल पर ओझल होते देख तक, होने तक देखता रहा। भयाक्रांत इसलिए भी था कि जोगी बाबा की कोई भी गाई हुई वाणी कभी गलत नहीं होती थी। छुट्टियों का बीतना पहाड़ सा लगने लगा था, क्योंकि उसके बाद ही मेरी छठी कक्षा के आगे की पढ़ाई का भविष्य निर्धारित होने वाला था। इस अकाल के दौ, इस दौरान अकाल के कारण पशुओं के चारा का भी टोटा पड़ गया था। अनेक पालतू पशु भूख या बीमारी से पीड़ित हो गए थे। उस वर्ष गांव में अनेक गाय, भैंस तथा बैल मरने लगे थे। हमारे घर में कलोरी गाय थी, यानी कुंवारी गाय, बीमार होकर मर गई। उस समय एक परंपरा के अनुसार गांव का कोई भी हरवाहा अपने मालिक जमींदार के मरे पशु की खाल निकालकर उसे बेचने से मिले धन को अपने पास रख लेता था। ऐसे चमड़ों की कीमत प्रायः बीस रुपये होती थी। इस तरह के मरे पशुओं को दलित बांस की काड़ी में पैर की तरफ से बांधकर डोली की तरह ढोते हुए मुर्दहिया पर ले जाते थे। वहीं चमड़े छुड़ाए जाते थे। हमारे घर में मुन्नर चाचा चमड़ा छुड़ाने में माहिर थे। चमड़ा छुड़ाते समय उन्हें हमेशा एक टहलुआ, यानी उनके अनुसार काम करने वाला, की ज़रूरत होती थी। जब हमारे घर वाली कलोरी गाय मरी तो छह आदमी काड़ी पर ढोते हुए मुर्दहिया पर ले गए। मुन्नर चाचा कहने लगे कि उस छुट्टी में मैं चमड़ा छुड़ाना धीरे धीरे सीख जाऊं ताकि भविष्य में इस चर्म कला में पारंगत हो सकूं। हम दोनों ने ज़मीन पर पड़ी मुर्दा गाय को पैर की तरफ से ठेल कर पेट को उतान किया। मुन्नर चाचा ने मुझे आदेश दिया कि मैं गाय के पिछले पैरों को पकड़कर ऊपर ताने रहूं। मैंने वैसा ही किया। अब गाय का पेट सीधे ऊपर था। मुन्नर चाचा ने एक बड़ा सा बड़ी बड़ी सी छुरी को एक छोटे से पत्थर से रगड़ रगड़ कर तेज किया। पत्थर के रगड़ने के कारण छुरी से निकली हुई कर्र कर्र की ध्वनि ने मुर्दहिया के सन्नाटे को भंग कर दिया। देखते ही देखते मुन्नर चाचा ने गाय के गर्दन के निचले हिस्से में छुरी भोंक दी तथा तेजी से पूरे पेट को चीरते हुए पिछली टांगों के बीच से आर पार कर दी। उनके आदेशानुसार मैं दोनों टांगों को पकड़े, उठाए, पकड़े रहा। उन्होंने चीरे हुए पेट के दोनों तरफ के चमड़ों को एक एक बित्ता चौड़ाई के साथ छुड़ा लिया। फिर उन्होंने कहा कि मैं उनके साथ एक तरफ का चमड़ा पकड़कर उल्टी दिशा में उचाड़ने में मदद करूं। इस विधि से हम दोनों ने पेट के दोनों तरफ के चमड़े को उचार कर पीठ की तरफ ला दिया। इस दौरान जहां छुरी की ज़रूरत होती थी, मुन्नर चाचा उसे चला देते थे। अब गाय का लगभग पूरा शरीर चुकचुकाते खून से लथपथ रक्त के टीले जैसा दिखाई देने लगा। जैसा कि स्वाभाविक था, अचानक सैकड़ों गिद्ध आसमान में मंडराने लगे। कुछ गिद्ध बहुत नीचे उड़ान भरते हुए मांस नोचने के लिए झपट्टा मारने लगे। मैं बेतहाशा डर गया था, क्योंकि गिद्ध के चोंच मुन्नर चाचा की छुरी से कहीं ज़्यादा तेज थे। यदि किसी गिद्ध की चोंच मेरे हाथों पर लग जाती तो मैं भी स्वयं उस मुर्दा गाय का एक हिस्सा बनकर रह जाता।
जाहिर है वह मुर्दा गाय गिद्धों के लिए अकाल की एक लहलहाती फसल थी, जिस पर वे अधिकार करने के लिए बेताब थे। अभी चमड़ा पूरी तरह से छुड़ाया नहीं जा सका था। चाचा के कहने पर मैं मुर्दहिया की झाड़ियों से एक लंबी डाल तोड़कर गाय के ऊपर आसमान में हो हा हो हा हो करते हुए घुमाता रहा। इस दौरान मुन्नर चाचा ने पूरा चमड़ा छुड़ाकर चादर की तरह चौपत कर मेरे सिर पर रख दिया। हम अपने घर की तरफ चल पड़े और सारे गिद्ध गोमांस पिंड पर गिर पड़े। बीच बीच में कुत्ते आपस में कोय कोय करके लड़ते रहे और उस मांस पिंड को नोचते हुए गिद्ध मजा उड़ाते रहे। इसके बाद मैं अनेकों बार इस तरह की चमड़ा चाम छुड़ाई के अवसाद से पीड़ित रहा। किंतु इसका एक रोचक पहलू यह था कि मरे हुए पशुओं के मांस पिंड पर झपट्टा मारते हुए गिद्धों के बीच खड़ा होकर झाड़ियों से उन्हें भगाने में मुझे एक अनोखी कलाकृति का अभिन्न अंग होने की अनुभूति होती थी। ऐसे अवसरों पर मुर्दहिया पर मुर्दा मांस खाने के बाद सैकड़ों गिद्ध उस पशु कंकाल से थोड़ी दूर हटकर अपनी टेढ़ी घेंटी लिए घंटों तक मौन व्रती के रूप में किसी तपस्वी की तरह बैठे रहते थे। जाहिर है उनके अपने वजन से ज़्यादा मांस पिंड का वजन उनके पेट में रहता था, इसलिए वे जल्दी उड़ नहीं पाते थे। घंटों तक शांत बैठे रहते। ये गिद्ध ऐसे लगते थे कि मानो वे मुर्दहिया के भूतों को शोकांजलि देने के लिए विपस्सना कर रहे हों। गिद्ध रात में कुछ भी नहीं खाते थे। इस मायने में वे बौद्ध भिक्षुओं जैसे होते हैं जो दिन में सिर्फ एक बार भोजन करते हैं। सांझ होते ही सूरज डूबते सूरज को देखकर एकाएक ये गिद्ध शोर मचाते हुए विभिन्न दिशाओं में स्थित अपने खेतों की तरफ उड़ान भरने लगते थे। उनकी ये उड़ानें युद्धक विमानों की तरह लगती थी। मुर्दहिया के पास स्थित खेतों वाले पीपल तथा बरगद के पेड़ों पर वे काफ़ी नीचे से उड़ान भरते थे। उस समय उनकी उड़ान से उत्पन्न साए साए करती हवाओं से बड़ी डरावनी भूतही कल्पना साकार होती थी। इन खोतों से मुश्किल से एक फरलांग की दूरी पर हमारा घर था। अतः डांगर खाने के बाद वाली रात को ये गिद्ध रह रहकर बड़े जोर से चिंघाड़ने लगते थे। मेरी दादी कहती थी कि गिद्धवा ढेर खाई लेहले हुए, यही मारे पेटवा दुखात हुए, जौने कारण चिल्लावे लगे हैं। चाहे जो भी हो, गिद्धों का यह संपूर्ण माजरा मुझे बार बार मोहित करता रहता था। कभी कभी मैं कल्पना करता कि यदि मैं भी उन्हीं खोतों में गिद्धों के साथ रहता तथा उनके ही जैसा उड़ाने भरता तो शायद लोगों के लिए अपशकुन या अनिष्टकारी होने से बच जाता। उस दौरान बगल के टणवा गांव का एक व्यक्ति, जिसे लोग सिर्फ पग्गल यानी पागल के नाम से जानते थे, उसकी एक विचित्र आदत थी। टणवा के चौहद्दी पर एक विशाल किंतु एकदम ठूंठ बरगद का पेड़ था, बिना डाल और पत्तों वाला। इस पर पांच छह गिद्धों का एक समूह रहता था। किसी न किसी मादा गिद्ध के अंडे उस ठूंठे बरगद पर पड़े रहते। ये पग्गल बाबा उस फक्कड़ बाबा की तरह सिर्फ पतली सी लंगोटी पहने रहते थे। वे कभी किसी से बोलते नहीं थे। वास्तविकता यह थी कि कोई भी कभी उनके मुंह से कोई शब्द ध्वनि नहीं सुन सका। वे प्राय उस ठूंठे बरगद पर चढ़ जाते और गिद्धों की अनुपस्थिति में उनके खोते से सटकर बैठ जाते।
वे हमेशा गिद्ध के अंडों को सहलाते रहते थे। इस कवायद में वे घंटों वहां बिता देते थे। जब गिद्ध वापस वहां मंडराने लगते तो पागल बाबा बरगद से नीचे उतरते और उनका एक दो अंडा अवश्य अपने साथ लाते। वे उन अंडों को हाथ में लिए इधर उधर दूर दूर तक बौड़ियाते रहते थे। बच्चे उन्हें देखते ही डर जाते थे। वे हमारे गांव तथा स्कूल पर भी आते रहते थे। उनका रूप रंग मुझे बहुत प्रभावित करता था। अन्य लड़कों के साथ मैं भी उनको कुछ बोलने के लिए हर तरह तरह के हथकंडे अपनाया करता था, जिनमें कुछ कोमल गालियां भी शामिल हुआ करती थी। हम सबकी उत्सुकता यह होती थी कि उनकी बोली कैसी होगी, किंतु पगल बाबा टस से मस नहीं होते थे। इतना वे जरूर समझते थे कि लोग उन्हें बोलने पर मजबूर कर रहे हैं, इसलिए वे ऐसे अवसर पर गिद्ध के अंडों को तुरंत गुस्से के साथ अपने दांतों में दबा लेते और क्रोधित मुद्रा में उन्हें चबा जाने जैसा अभिनय करने लगते। उनका यह रूप देखकर सभी डरकर भाग जाते और पगल बाबा अंडों को हाथ में लिए चुपचाप चंपत हो जाते। किंतु उनका मौन व्रत कभी नहीं टूटता। उन्हें कभी किसी ने खाते हुए भी नहीं देखा। उन्हें कोई खाने की सामग्री देता तो वे मुंह फेंक फेर कर भाग जाते थे तथा रात में उसी गिद्धों वाले ठूठे बरगद के जड़ के पास बिना कुछ ओढ़े बिछाए सो जाते थे। सवेरा होने पर जब गिद्ध वहां से उड़ जाते तो पगल बाबा पुराने अंडों को पुनः उसी खोते पर रख देते और किसी नए अंडे के साथ उतरकर इधर उधर फिर बौड़ी आने लगते। वे अंडों को कभी नुकसान नहीं पहुंचाते। वे एक अद्भुत गिद्ध प्रेमी थे, किंतु उस अकाल में एकदम झुलस गए थे। मैं उन्हें देखकर हमेशा कारुणिक हो जाता था। इन्हीं गिद्ध प्रकरणों के दौरान गांव के जोखू पांडे का एक बैल मर गया। मुर्दहिया पर सारे जुड़े कर्मकांड संपन्न हुए। जोखू पांडे के हरवाहे द्वारा चमड़ा छुड़ाए जाने के बाद उसी के घर की एक रमौती नामक दलित महिला जो मुर्दहिया पर घास छील रही थी, उससे रहा नहीं गया। वह डांगर के लालचवश खुरपा लेकर गिद्धों से भिड़ गई और मरे हुए बैल का कलेजा काट कर उनके खूंखार चोंचों से बचते हुए घास से भरी टोकरी में छिपाकर घर लाई। मेरे साथ अनेक दलित बच्चे यह नज़ारा देख रहे थे। सभी बच्चे चिल्लाने लगे, रमौती घरे डांगर ले जात हो। शीघ्र ही यह खबर चौधरी चाचा तक पहुंच गई। दो दिन बाद पंचायत बुलाई गई। रमौती के परिवार को कुजाति घोषित कर दिया गया और उसका सामाजिक बहिष्कार शुरू हो गया। यह बड़ा प्रचंड बहिष्कार था, यहाँ तक कि उसके परिवार से कोई बात तक नहीं करता था। सामाजिक बहिष्कार की पीड़ा से घबराकर कुछ दिन बाद रमौती के परिवार ने बिरादरी में शामिल होने की अपील की। चौधरी चाचा ने फैसला सुनाया कि उसका परिवार पूरी बिरादरी को सुअर भात की दावत देगा, जिसके बाद उसका कुजातिपन समाप्त किया जाएगा। अकाल की इस भूखमरी सुअर भात की यह दावत एक अनोखी घटना थी। अंततोगत्वा इस स्वादिष्ट दावत में के पीछे रमौती का परिवार एक बार फिर भारी कर्ज में डूब गया।
सन उन्नीस सौ उनसठ की गर्मी लगातार दो साल से अकाल के कारण निहायत दुर्दिन में बदल चुकी थी। दलित बस्ती में चिट्ठी लिखने वाले के रूप में मेरी मांग बहुत बढ़ गई थी। जैसा कि अवगत है, गांव के कई लोग बंगाल की अनेक कोयलरियों तथा कलकत्ता में मजदूरी करते थे। परिवारों के लिए ये मजदूर अकाल के में बादल जैसी आशा का प्रतिरूप थे। विशेष रूप से जब गांव की औरतें मजदूरों को मुझसे चिट्ठियां लिखवाती तो वो मेरे सामने एक विचित्र स्थिति प्रकट हो जाती। हो अपने कई औरतें भुखमरी का वर्णन करते करते रोने लगती थीं। मैं भी स्वयं उन, अपने दुख में डूबता उतराता फिरता था, किंतु गांव की रोती हुई मशीनों जैसी इन महिलाओं से मैं अत्यंत विचलित हो जाता था। अनेक बार उनके आंसुओं में मेरे आंसू भी दाखिल हो जाते थे। इन रोती मशीनों में एक थी किसुनी भौजी। उसका पति कतरास की कोयलरी में कोयला काटता था। नाम था मुन्नी लाल। किसुनी भौजी दो बच्चों की माँ थी, किंतु उम्र मुश्किल से बाईस साल। उसके अंदर दुखड़ा सुनाने की अद्भुत वर्णनात्मक शैली का समावेश था। जब वह चिट्ठी लिखवाती थी तो लगता था कि दुखड़ा स्वयं अपना आत्मविवेचन कर रहा है। यदि वह पढ़ती तो शायद दुखांत साहित्य में बहुत कुछ गढ़ती। उसके द्वारा लिखवाई गई अकाल की एक चिट्ठी आज भी मुझे अच्छी तरह याद है, जिसकी कुछ पंक्तियां इस प्रकार हैं। हे खेदन के बाबू, हम कवन कवन बतियां लिखाई, बबनी बहुत बिलखैले, उ रोई रोई के मरी जाले, हमरे छतिया में दूध ना होला, दूहे जाइला त बकेनवा लात मारेले, बंसुआ मजूरी में खाली सड़ल सड़ल सावा देला, ऊपर से ओकर आँखी बड़ी शैतान हो, सझिया क रहरिया में गौआ के मेहरिया सब मैदान जाली त उ चोरबत्ती बारेला, रकत पेवना हमहू के गिद्ध नाई तरेलेला, चोटवा से पेटवा हरदम खराब रहेला, हम का खियाई का खाई कुछ समझ में ना आवेला, बबनी के दूधवा कहाँ से ले आई। जब उ रोवेले तो कब्बो कब्बो हम ओके लेके बहरवा जाई के बोलीला कि देख तोर बाबू आवत हउवे, तो वो थोड़ी देर चुप हो जाले। तू कैसे हउआ, सुनीला कि कोई लरी में आग ही लगी जाले, ई काम छोड़ी दा, गौवे में मजूरी कई लेहल जाई, सतुए से जिंदगी चली जाई, यह बड़ी मुश्किल में बीतत हो, अकेले में जियरा ना लागेला, ऊपर से खैले का बड़ा टोटा हो, हो सके तो बीस रुपया भेज दा। जब अइहा त तुलसी बाबू के एक जिस्ता कागज जरूर ले लेहिया, इहे सबके चिट्ठिया लिखेला, ई बड़ा तेज हउवे, और का लिखाई हम, थोर लिखना ढेर समझना।
इस चिट्ठी में खेदन किसुनी भौजी के चार साल के बेटे थे तथा बबुनी डेढ़ साल की बेटी थी। बसुआ यानी बंसू पांडे जमींदार थे जिनके यहाँ किसुनी मजूरी करती थी। चोरबत्ती टॉर्च को कहते थे। बकेनवा यानी बकेना भैंस थी जो दूहते समय छटक जाती है, क्योंकि उसका दूध खत्म हो चुका था। ऐसे ही मिलते जुलते अनेक प्रकरण उस अकाल के दौरान मुझसे लिखवाए गए। मैं स्वयं उन, उनकी ये सारी बैरन चिट्ठियाँ उसी अपने स्कूल के पास स्थित पोस्ट बॉक्स में डाल आता था। यह पोस्ट बॉक्स हाई स्कूल के प्रिंसिपल साहब के ऑफिस के सामने दीवार पर लालटेन की तरह टंगा हुआ रहता था। गांव में जब भी डाकिया आता, बेसब्री से मेरी तलाश शुरू हो जाती। कई बार तो लोग मुझे गाय भैंस चराते हुए मुर्दहिया पर आ जाते, फिर वहीं शुरू हो जाती थी चिट्ठियों की पाठशाला। मुर्दहिया पर मेरा चिट्ठी वाचन न सिर्फ चिट्ठीधारी ही सुनता था, बल्कि शायद वहाँ के भूत पिशाच भी। इनके बीच फ़र्क इतना ही था कि भूत पिशाचों ने अपनी भूतनियों के लिए कभी मुझसे चिट्ठी नहीं लिखवाई। वैसे जब भी मैं मुर्दहिया पर होता, मेरी कल्पना में यह बात जरूर आती थी कि यदि कोई भूत चिट्ठी लिखवाने के बहाने मुझे पकड़ लेगा तो मैं क्या करूँगा। मेरे घर वालों को एक ऐसी बकेना भैंस थी जो मुझे देखते ही बाँव बाँव बोलने लगती, मेरे पास आ जाती थी और मुझे चाटने लगती थी। उसका मुझसे बेहद लगाव था। मेरी एक विचित्र आदत थी, मुर्दहिया पर जब भी चराने जाता मैं उसकी पीठ पर एक घुड़सवार की तरह बैठ जाता। उसे किसी भी तरह कोई ऐतराज नहीं होता। मैं उसकी पीठ पर बैठा रहता तथा वह घूमती फिरती चरती रहती थी। इसी दौरान एक दिन गांव के ही चिखुरी ने भैंस के थन में लकड़ी से खोद दिया। भैंस बिदक कर बड़ी तेजी से उछल पड़ी। मुझे जरा भी पता नहीं चला कि मैं कैसे झाड़ी के पास जमीन पर कुछ देर के लिए बेहोश पड़ गया। झाड़ी से सटी एक कब्र थी। होश आने पर मेरे होश उड़ गए। भूतों के डर से मैं कांप गया। यह खबर बस्ती में फैल गई। सभी कहने लगे कि भैंसों पर भूत चढ़कर घूमते हैं, किंतु वे दिखाई नहीं देते। लोग मेरे बारे में कहते हैं कि इसके चढ़ने से वे नाराज हो गए, इसीलिए उसे उठाकर जमीन पर पटक दिया। अपने चिर परिचित अंदाज में नग्गर चाचा मेरे ऊपर बरस पड़े। मेरी ये समझ में नहीं आ रहा था कि मैं चिखुरी को भूत समझूं या कि जो मुर्दहिया में दफन थे उनको। चाहे जो भी हो, इस घटना के बाद मैंने कभी भैंस पर बैठकर मुर्दहिया के भूतों को गुस्सा नहीं दिलाया। इस दुर्घटना से किसुनी भौजी बहुत दुखित हो गई थी। एक दिन अपने घर बुलाकर मुझे समझाया कि हे बाबू, ये सब हवा बतास के बच के रहिया, इनकर गुस्सा जान लेहुआ होला। हमारे क्षेत्र में भूत पिशाच को दलित हवा बतास भी कहते थे। इसी किसुनी भौजी के ससुर का नाम जैदी, जो अपने बेटे से अलग रहते थे। जैदी चाचा अपनी जवानी के दिनों में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उसी बंसू पांडे के खानदान की हरवाही करते थे। विश्व युद्ध के दौरान एक दिन वे हल जोत रहे थे, वहीं खेत से ही वे गायब हो गए। गांव वाले कहते हैं अंग्रेज ढेर सारे मजदूरों का अपहरण करके लड़ाई के लिए विलायत ले गए।
यह तो साफ तौर पर मालूम नहीं कि जैदी कैसे गायब हो गए। वे स्वयं किसी को असली बात नहीं बताते। वर्षों बाद जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया तो वे गांव वापस आए थे। उनकी वापसी से गांव वाले बहुत खुश थे। वे थे तो बिल्कुल अनपढ़, किंतु बातें ऐसी करते कि लगता कि वे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के प्रोफेसर हों। जेदी चाचा एक विचित्र शैली में चर्चिलवा का जिक्र करते थे और उस उसे बहादुर बताते थे। वे उन अनेक हथियारों के नाम के बिगड़ैल शब्द बीच बीच में अकारण ही बोलने लगते थे, जैसे सबमरी, फाइटर प्लेन, डमडम, टंक, बनेठी, बम आदि आदि। कुछ शब्द ऐसे बोलते थे जैसे मस्पोटम, सटल, बसरा, बगदाद, दुबई, खंभा, दजला आदि आदि। इस तरह के अनेक शब्द वे बिना वाक्य के स्वतंत्रता रूप स्वतंत्र रूप से बोलते थे कि जैसे किसी को डांट रहे हों। हम सबको उसमें कुछ भी समझ में नहीं आता था कि वे क्या बोल रहे हैं। वर्षों बाद जब मैं बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में उच्च शिक्षाग्रस्त था, तब समझ सका कि जेदी चाचा चर्चिल को चर्चिलवा, सबमरीन को सबमरी, फाइटर प्लेन को फाइटर प्लेन, डमडम बुलेट को डमडम, टैंक को टंक, बैनेट को बनेठी, मेसोपोटामिया को मस्पोटम, सतल अरब को सटल, रास अल खैमा को खम्मा आदि आदि कहते थे। हकीकत यह थी कि जैदी चाचा को अंग्रेज विश्व युद्ध के दौरान एक अस्थायी टहलुआ के रूप में बगदाद ले गए थे। बाद में जैसे जैसे वे गांव वापस जैसे तैसे वे गांव वापस आ गए। वास्तविकता यह भी थी कि जैदी चाचा का मूल नाम लुरखुर था, किंतु बगदाद पहुंचने पर किसी अंग्रेज अफसर ने उन्हें शिया मुसलमानों के लोकप्रिय उपनाम जैदी के नाम से पुकारना शुरू कर दिया था। वहाँ यही उनका प्रचलित नाम था, किंतु लुरखुर चाचा अपने को जेदी समझने लगे। गांव में भी लोग जेदी के रूप में ही उन्हें पुकारने लगे थे। वे विश्व युद्ध की अनेक कहानियां सुनाया करते थे, जिसे सुनकर मैं मंत्रमुग्ध हो जाता था। उनकी ये कहानियां मुझे ललचा ललचा कर मारती थीं। इन्हें सुनकर उत्कट इच्छा होती थी कि मैं भी पांचवीं आगे पढ़ूं और सारी दुनिया के बारे में जानूं, किंतु पढ़ाई छूटने की निरंतर दुविधा एवं चिंता ने मुझे एकदम मनहुम बना दिया था। इस उहापोहा के दौ उहापोह के दौरान एक अजीब हादसा हो गया। जेदी चाचा वहाँ बंसू पाणे के यहाँ फिर से हरवाई करने लगे थे। उचित बनी की मांग के कारण वे अक्सर झगड़ा पड़ते थे। उनके इस स्वभाव के कारण बंसू ने बकरी चोरी के आरोप में सबके सबक सिखाने के लिए चिरैया कोट थाने में एक ब्राह्मण सिपाही, जिससे उनकी दोस्ती थी, को बुलाकर जेदी चाचा को बहुत पिटवाया।
और डोरी में बांधकर थाने ले जाने की तैयारी करने लगे। विचित्र तथ्य यह था कि बंसू के पास कोई बकरी थी ही नहीं। किसी तरह जेदी चाचा पाँच रुपया घूस देकर पुलिस से छुटकारा पाए। पुलिस से इस बार भी हम सभी बुरी तरह डर गए थे। बंसू पांडे के इस छलिया कपट के आधार पर आघातित होकर जेदी चाचा प्रतिरोध स्वरूप एक नए किस्म का सत्याग्रह करने लगे। वे सब काम धाम बंद कर दाढ़ी मूछ बढ़ाना शुरू कर दिए तथा निचंड धूप में चारपाई डालकर एक चादर ओढ़कर दिन भर सोते रहते थे। पूछने पर कहते थे कि जब तक बामन न्याय नहीं करते मैं दाढ़ी मूछ बढ़ाता रहूंगा और धूप में ही सोऊंगा। वे इस मामले में निहायत जिद्दी थे। पंचायत आदि द्वारा किसी अन्य समझौते को मानने से साफ इनकार कर दिए थे। धीरे धीरे वे बीमार पड़ने लगे। अंततोगत्वा उसी अकाल में वे प्राण त्याग दिए। उनकी मृत्यु से बड़ा शोकमय वातावरण हो गया था। जेदी चाचा गुरमुख थे। वे शिव नारायण पंथ को मानने वाले थे। जब जब हमारे घर गादी लगती थी, जेदी चाचा सतौवा गायकी में माहिर थे। उनकी आवाज़ बड़ी बुलंद थी। जब संतोवा ढोल मर्जी रे के साथ अपनी चरम सीमा पर होती थी तो जेदी चाचा अचानक खड़े होकर बहुत जोर से डांटने की शैली में वह बोल ले पड़ते थे। उनके इस जोरदार वह से संतोवा का आकर्षण बेहद रोचक बन जाता था। ऐसे अवसरों पर मैं इंतजार करता था कि कब जेदी चाचा वह कहकर डांटते हैं। जब उनकी लाश दफनाने के लिए मुर्दहिया पर ले जाई जा रही थी तो शिवनारायण पंथ की परंपरा अनुसार संतौवा के दौरान कई लोगों ने उनकी इस डांटने वाली शैली का अनुसरण करना चाहा, किंतु वो बात कहाँ जो जेदी चाचा में थी। मैं भी उनकी लाश के पीछे पीछे मुर्दहिया पर गया था। उनके दफन के साथ ही वहाँ के भूतों की आबादी में एक और नाम जुड़ गया। उनकी कब्र से लौटते हुए मेरे मस्तिष्क में उनके ये शब्द चर्चिलवा, मस्पोटम, फैटर, डमडम, खम्मा, दजला आदि शोर मचाते रहे। आज जब मैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में एक बड़े सेंटर का प्रोफेसर एवं अध्यक्ष बन चुका हूँ तो यह स्वीकारने में गर्व होता है कि इसके पीछे मेरी प्रेरणा के असली जनक वे तीन गरीब मजदूर थे जिन्होंने मुझे छोटी उम्र में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की तरफ अनजाने में ही खींचा था। इनमें से एक थे सोवियत संघ के समूही खेती वाले मुन्नर चाचा, दूसरे डांगे को डंगरिया कहने वाले सोनई तथा तीसरे थे दढ़ियल जेदी चाचा। उनके दाढ़ी मुछ रखने का रहस्य मेरे मस्तिष्क में तब खुला जब सन उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में ईरान पर शोध के दौरान मुझे पता चला कि वहाँ के गिलान प्रांत के मिर्जा कुचेक खान नामक एक क्रांतिकारी के नेतृत्व में 1910 तथा 20 के लग दशक में हजारों युवकों ने कसम खाई थी कि जब तक वे अंग्रेज साम्राज्यवादियों को ईरान की धरती से भगा नहीं देंगे तब तक वे दाढ़ी मूछ बढ़ाते रहेंगे तथा घर छोड़कर जंगल में रहेंगे।
उनके इस आंदोलन को जंगल आंदोलन तथा क्रांतिकारियों को जंगली कहा जाता है। मिर्जा कुचेक खान लेनिन से पत्र व्यवहार भी करते थे। जाहिर है जेदी चाचा ने अपने बगदाद प्रवास के दौरान इन ईरानी जंगलियों के बारे में अवश्य अवश्य कुछ सुना होगा, इसलिए उन्होंने उनका रास्ता अपनाते हुए बंसु पाणे के विरुद्ध विद्रोह का बिगुल फूंक दिया था, जिसके चलते उन्होंने जान दे दी, किंतु क्रांतिकारी आदर्श नहीं छोड़ा। ऐसे थे भुक्खड़ क्रांतिकारी बगदाद रिटर्न जेदी चाचा। इन घटनाक्रमों के बीच मेरे साथ एक बड़ा रोचक हादसा हुआ। हमारे गांव के पड़ोसी परसुपुर के पत्तू मिसिर का एक पोखरा था, जो मुर्दहिया के दक्षिण दिशा में दो फरलांग की दूरी पर था। पोखरे के चारों तरफ भीटों पर नीम के बड़े बड़े सैकड़ों पेड़ थे। पोखरे के ही पास एक विशाल मलदहिया आम का पेड़ था, जिस पर बहुत बड़े बड़े आम के फल लगे हुए थे। मलदहिया आम कच्चे पर भी बहुत स्वादिष्ट होता था। मलदहिया हमें चोरी के लिए हमेशा प्रेरित करता रहता था। उन्हीं गर्मी की छुट्टियों के दौरान एक दिन मैंने चिखुरी के साथ ढेर सारा आम तोड़ने की योजना बनाई। मैं छिपते छिपाते मलदहिया पर चढ़ गया और बड़े बड़े आम तोड़कर नीचे फेंकने लगा। चिखुरी आमों को बीन बीन कर एक झोले में रखते रहे। प्रचंड अकालग्रस्त गर्मी में दोपहर का समय था। उस पेड़ से करीब ढाई सौ गज की दूर पर पत्तू मिसिर का घर था। वे वहीं से मलदहिया की तरफ देखा करते थे। चिखुरी को कभी इधर को कभी उधर पेड़ के इर्द गिर्द आम बीनते देखकर पत्तू मिसिर आशंकित होकर गालियां देते हुए लाठी लेकर दौड़ पड़े। उन्हें देखकर चिखुरी तुरंत भागकर मुर्दहिया की तरफ चले गए। मैं पेड़ पर काफ़ी ऊंचाई पर था, इसलिए नीचे नहीं उतर सका। इस बात से बुरी तरह डरा हुआ था कि आज पत्तू मिसिर बहुत पिटाई करेंगे। अतः एक डाल पर बैठे बैठे मैंने पत्तेदार कई टहनियों को अपने से अपने को ढक लिया। गलती से मेरा एक पैर डाल के नीचे लटक रहा था। पत्तू पेड़ के नीचे खड़े होकर अपनी लाठी को कमर के पीछे बेड़े बेड़े अपने दोनों हाथों को उठगाए ऊपर की ओर अन्वेषी निगाह से देखने लगे हैं। संयोगवश उन्होंने मेरे लटकते हुए पैर को देख लिया। इसे देखते ही जय शुद्ध बाबा की, जय शुद्ध बाबा की कहते हुए पत्तू मिटे मिसिर पेट के बल जमीन पर गिर पड़े। बड़ी मुश्किल से अर्ध विक्षिप्त अवस्था में हकलाते हुए जय शुद्ध बाबा की, जय शुद्ध बाबा की रट लगाते हुए अपने घर की तरफ गिरते पड़ते भागे। वे बहुत मोटे तोंदियल व्यक्ति थे। उनका पेट हौदे की तरह सामने लटका रहता था, इसलिए तेजी से न तो चल पाते थे और न दौड़ पाते थे। घर पहुंचकर वे बीमार हो गए। यकायक बुखार से ग्रस्त वे अनिष्टकारी कल्पना में डूब गए। इस विकराल प्रलयंकारी भय का रहस्य यह था कि उनके पोखरे पर स्थित एक बड़े नीम के पेड़ से कुछ वर्ष पूर्व शुद्ध नामक उन्हीं के गांव के एक दलित युवक दतुअन तोड़ते वक्त गिरकर मर गए थे। अतः हमारे क्षेत्र में उन्हें पोखरे का सबसे खतरनाक भूत घोषित कर दिया गया था। अक्सर लोग निचंट दोपहरी में अकेले पोखरे पर जाने से बहुत डरते थे। संयोगवश पत्तू मिसिर मेरे लटकते पैर को शुद्ध भूत का पैर समझ बैठे थे, अतः उनकी दुर्दशा तो होनी ही थी। उनको ठीक करने के लिए उनके घर ओझाओं का जमघट लग गया। अंततोगत्वा पोखरे का शुद्ध बाबा को उन्होंने मुर्गे की बलि तथा नीम के पेड़ की जड़ में एक बोतल शराब की आहुति देकर अपने इस भूतय मनोरोग से छुटकारा पाया। शुद्ध भूत की सच्चाई पर हमारी दलित बस्ती के लोग काफ़ी दिनों तक खूब चुटकी लेकर हंसते रहे। यहाँ तक कि लोग रिश्तेदारों के गांव आने पर उन्हें भी सुना सुनाकर खूब मजा लेते रहे। इस घटना से उत्पन्न प्रहसन से संभवतः अकाल की भुखमरी में हमारी बस्ती के दलितों को रुक रुक कर थोड़ी देर के लिए एक क्षणिक राहत अवश्य मिलती रही। और मैं बरसों के से आज तक यही सोचता रहा कि आम के लालच में मलदहिया पेड़ पर चढ़ा एक साधारण चोर जब वहां से उतरकर भागा तो एक खतरनाक भूत बन गया। इस घटना से बस्ती में मैं बेहद लोकप्रिय मनोरंजन का पात्र बन गया। इसी बीच गांव में कलकत्ता से एक चिट्ठी आई। चिट्ठी उस समय के हिसाब से पाँच पैसे वाले पोस्टकार्ड पर टूटे फूटे शब्दों में लिखी गई थी। प्रचलन के अनुसार डाकिया हमारे घर चौधरी चाचा को चिट्ठी देने आया और बोला कि मुरबी दास की चिट्ठी है। चौधरी चाचा ने कहा कि मुरबी दास का नाम का कोई व्यक्ति गांव में है ही नहीं। डाकिया ब्राह्मणों की बस्ती में चला गया और अनेक लोगों को पोस्ट कार्ड दिखाया। हर एक पढ़ा लिखा ब्राह्मण पोस्ट कार्ड पर लिखे पते को गुत्थ की गुत्थी सुलझाने में लगा रहा, किंतु मुरबी दास किसी के पकड़ में नहीं आए। यह गुत्थी डाकिया के लिए एक भयंकर चुनौती बन गई। इसका कारण यह था कि उस जमाने के डाकिया बेहद ईमानदार तथा जिम्मेदार व्यक्ति होते थे। अतः वह डाकिया मानसिक रूप से बिल्कुल उलझ गया था। पूरे गांव की फेरी के बाद डाकिया फिर दलित बस्ती में आया। संयोगवश हमारे घर के पड़ोस में रहने वाले फेरू काका से उसकी मुलाकात हो गई। फेरू काका ने कहा कि चिट्ठी तुलसिया को दिखाई जाए। मैं उस समय मुर्दहिया पर भैंस चरा रहा था। फेरू काका ने ही मुझे मुर्दहिया से जोरदार आवाज़ लगाकर बुलाया। मैं घबराया हुआ आया क्योंकि अपने नग्गर चाचा से बहुत डरता था। मन में आशंका थी कि कोई गलती जरूर हुई है, इसलिए बुलाया गया है। खैर, घर पहुंचने पर डाकिया ने मेरे हाथ में चिट्ठी दे दी और कहा कि देख बेटा, ये केकर चिट्ठी हो। उस पोस्ट कार्ड पर पता लिखे हुए हिस्से को मैं ऊपर नीचे दाएं बाएं हर दिशा से देखता रहा। पाओबल मुरबी दास, ग्राम धर्मपुर, थाना चिरैयाकोट, जिला आजमगढ़। मैं नाम वाली लाइन को बार बार पढ़ता और हद से ज़्यादा उलझ जाता। इस उलझन में डाकिया भी जल्दीबाजी में नहीं था, इसलिए वह भी गुत्थी हल होने तक वहां रुकने के लिए तैयार था, जिसका एकमात्र कारण था कि हमारे गांव का पता एकदम सही था। काफ़ी देर तक माथा पच्ची करने के बाद मेरा दिमाग चल पड़ा।
मेरे गांव में एक बलमू नाम के अनाथ दलित युवक बचपन में ही भागकर कलकत्ता चले गए थे। वे वर्षों बाद उस अकाल के बारे में सुनकर वहां से कौतूहलवश हालचाल जानने के लिए गांव आए। गांव में उनका कोई घर या जमीन नहीं थी। बलमू भैया हमारे घर के पास एक खाली जमीन पर छोटी सी अस्थायी झोपड़ी बनाकर दो महीने पूर्व से रहने लगे थे। वे अक्सर कहते थे कि जब बारिश होने लगेगी तो कलकत्ता वापस जाएंगे। यद्यपि गांव में उनका कुछ भी बचा नहीं था, किंतु मुश्किल के दौर में वे गांव के दलितों की दुर्दशा से विचलित होकर वे सबकी खोज खबर लेने आए थे। वे हमेशा यह भी कहते थे कि जब सूखा से गांव लोगों वालों को राहत मिलेगी तो वापस जाएंगे। मेरा ध्यान बुरी तरह से बलमू भैया पर अटक गया। नाव वाली लाइन को बार बार पढ़ता रहा। बहुत देर बाद गुत्थी सुलझ गई, जब मैंने पाव बल मुरबी दास का नाम का खुलासा पावे बलमू रविदास के रूप में किया। वास्तव में कलकत्ता जाकर बलमू अपने नाम के आगे रविदास जोड़ लिए थे। वे कलकत्ता के बेलिया घट्टा इलाके में बनानी दास नामक एक बंगाली दलित महिला की बाड़ी में रहते थे। उसी ने बलमू रविदास का हाल चाल जानने के लिए एक साधारण सी चिट्ठी लिख दी थी। बंगाली होने की वजह से बनानी दास ने पावे बलमू दास को के बदले तोड़ मड़ोड़ कर पावबल मुरबी दास लिख दिया था। इस गुत्थी के सुलझते ही डाकिया बार बार मेरे सिर पर हाथ फेरता और कहता, खूब बढ़िया भैया। इस घटना के बाद फेरू काका मेरे सबसे बड़े प्रचारक बन गए। मुरबी दास का रहस्य खुलना मेरे लिए आर्किमिडीज या न्यूटन जैसे वैज्ञानिकों द्वारा आविष्कृत किसी वैज्ञानिक फार्मूले से कम नहीं था। अगाध प्रशंसा मिली थी। फेरू काका गर्व से कहते रहे कि मेरे आगे गांव के सारे बामन फेल हो गए। इन तमाम खट्टी मीठी यादों के बीच न जाने कहाँ से भटकता हुआ एक भूखा लमकुरियवा बानर, यानी काले मुंह वाला लंबी पूंछ वाला बंदर आ गया। हमारे पूरे क्षेत्र में किसी भी तरह के बंदर का कहीं अता पता नहीं होता था, इसलिए उसका गांव में आना तरह तरह की अटकलबाजी को जन्म दे गया। कोई कहता यह लमकुरिया भूत है, कोई कहता हनुमान जी है, किंतु गांव के सारे बच्चे और युवक उसे मनोरंजन का एक रोचक साधन समझ बैठे। क्या दलित क्या बामन, सभी उसका पीछा करने लगे। उसे खदेड़ने की प्रक्रिया में इधर उधर पड़े सारे कंकड़ पत्थर साफ हो गए। चूंकि हमारे गांव में अनगिनत पेड़ तथा जंगल थे, इसलिए वह बंदर कभी किसी एक पेड़ पर तो कभी कंकड़ों पत्थरों की बौछार से ऊब कर दूसरे पर छलांग लगा लेता। शीघ्र ही कंकड़ पत्थरों का हुजूम भी एक पेड़ से दूसरे पेड़ की तरफ चल पड़ता। बीच बीच में बंदर गुस्सा होकर चिचियाने भी लगता था।
परिणाम स्वरूप कुछ और कंकड़ पत्थर उसे अपने निशाने पर ले लेते थे। वह घंटों तक गांव की अनेक दिशाओं में स्थित विभिन्न पेड़ों पर भागता रहा। अंततोगत्वा भागते हुए वह बरम बाबा के चौरे के पास स्थित एक विशाल आम के पेड़ पर चढ़ गया। वह सबसे पहले ऊपर की डाली पर बैठ गया, जहां पत्थरों का पहुंचना कठिन था, क्योंकि ये पत्थर मार सारे योद्धा भी थक चुके थे। अंत में बंसू पाणे अपनी बसवार से एक लंबा बांस कटवाकर उसकी लग्गी बनाकर बंदर को खोदने लगे। इस नए हथियार से वह बिल्कुल घबरा गया। वह चिल्लाता हुआ रौद मुद्रा में पेड़ से जमीन पर कूद पड़ा और गांव के पश्चिम स्थित ताल की तरफ भागा। सैकड़ों का हुजूम भी उधर भी मुड़ गया। इस हुजूम में मैं भी शामिल था और मेरे पास कई कंकड़ पत्थर भी थे। देखते देखते घबराहट में वह बंदर ताल के पानी में कूद गया और तेजी से तैरकर बहुत दूर चला गया तथा सारा हुजूम ताल के किनारे पत्थर लिए उसे आंखों से दूर ओझल होते बिलोकता रहा। लोग हारे हुए जुआरी की तरह घर वापस आए। इस बंदर कांड के बाद जेठ महीने की झुलसा देने वाली गर्मी अपनी चरम सीमा पर थी। आषाढ़ आने पर स्कूल खुलने वाले थे। पांचवी कक्षा के बाद पढ़ाई का विकराल दानव अनिश्चयता की स्थिति में मेरे सामने आने लगा। कोई रास्ता मिल जाने की तलाश में मैं अपने ननिहाल आजमगढ़ के प्रसिद्ध गांव तरवा चला गया। आज तरवा इसलिए भी प्रसिद्ध है क्योंकि भारतीय राजनीति में मुलायम सिंह के भूतपूर्व संकट मोचन ठाकुर अमर सिंह भी उसी गांव के रहने वाले हैं। जिस समय मैं अपने ननिहाल पहुंचा, शायद अमर सिंह भी उस समय पांचवी पास रहे होंगे। हमारे नाना के घर के ठीक सामने मुश्किल से एक फरलांग की दूरी पर तरवा थाना स्थित था। एक विशाल बिल्डिंग थी जिसका रंग लाल था, दूर से ही देखने में डरावनी लगती थी। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान इस थाने को फूंकने की कोशिश की गई थी। इस क्षेत्र में स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व तेज बहादुर सिंह नामक एक प्रख्यात कम्युनिस्ट नेता ने किया था। उन्होंने वर्षों तक भूमिगत रहकर काम किया था। इस पूरे क्षेत्र पर उनका विशेष प्रभाव था। बाद में चलकर मैं इंटरमीडिएट में पढ़ रहा था तो तेज बहादुर सिंह के संपर्क में आया था। उनका भी मेरे ऊपर गहन प्रभाव पड़ा था। उस समय तरवा थाने से बहोरीपुर की तरफ एक सड़क बनाने का काम चल रहा था। तरवा के अनेक दलित मजदूर सड़क बनाने में लगे हुए थे। इनमें मेरे राम सरन मामा भी शामिल थे। उन दिनों एक बैलगाड़ी भर अंकटा खोद कर रखने की मजदूरी चार आने हुआ करते थे। अंकटा एक तरह का अधूरा पत्थर होता है जो सड़क बनाने के काम आता है। उन दिनों अंकटा कहीं भी मिल जाता था। मेरे मन में आया था कि मैं भी कुछ दिन तक अंकटा की खुदाई करके कुछ पैसा इकट्ठा करूं जो आगे पढ़ाई में काम आ सके। वास्तव में वह चार आना उस समय एक बड़ी कमाई माना जाता था।
मैं मामा के साथ सड़क के काम के लिए थाने पर गया। कार्यस्थल पर पता चला कि मेरे जैसे बच्चों से सिर्फ टोकरी में भरकर अंकटे को बैलगाड़ी में रखवाने का काम लिया जाता था, जिसके बदले उन्हें सिर्फ एक आना मजदूरी दी जाती थी। चूँकि अंगटा जमीन में पाँच छः फीट नीचे मिलता था, इसलिए बड़े मजदूर ही उसकी खुदाई कर पाते थे। अतः नकद मजदूरी की मेरी यह कल्पना हमेशा के लिए अधूरी छूट गई। मैं हताश रह गया। लगभग पंद्रह दिन तक नलिहाल में रहकर मैंने अनेक नज़ारे देखे। मेरे नाना के गांव के दलितों में एक खानदानी परंपरा यह थी कि जेठ के महीने में हर साल वर्षा के पूर्व संध्या पर लोग बारी बारी से सुअर भात की दावत देते थे तथा सारे लोग एक साथ बैठकर खाते थे। उन पंद्रह दिनों में लगभग रोज ही ऐसी दावतों में मैं शामिल हुआ था। वास्तव में हर दावत में स्थानीय देवी देवताओं को सुअर की बलि दी जाती थी, जिसका उद्देश्य होता था कि भविष्य में किसी तरह की अनहोनी को रोकना। ये बलियां गाजे बाजे के साथ दी जाती थीं। नाना के ही एक पट्टेदार घूरा दफला बजाने वाले में माहिर थे। वे करीब तीन फीट गोलदार चौड़ाई वाले विशाल दफले को अपने कंधे पर रस्सी से टांग कर पेट पर खड़ा कर लेते और फिर दोनों हाथों में लकड़ी लेकर अंधाधुंध उसे बजाने लगते। बलि देते समय सुअर चिंघाड़ता हुआ चिल्लाता था और वे उतनी ही तेजी से दफले की धुन छेड़ते थे। बलि समाप्त होने की प्रक्रिया में उसे बजाते बजाते वे अपने दोनों पैरों को बड़ी फुर्ती से आसमान में उछाल कर कलैया मार जाते थे, किंतु दफले का वादन एक क्षण के लिए भी नहीं रुकता था। वैसा उन, उन्मादी दफलची मुझे कहीं और नहीं मिला। तरवा में मैंने इस दफलची कला का तथा सुअर भात की दावत का खूब मजा लिया, किंतु आगे की पढ़ाई वाली चिंता ज्यों बनी रही। इस ननिहाल प्रवास के दौरान रात के समय मैं नाना के घर के सामने नीम के पेड़ के नीचे कई अन्य लोगों के साथ सोता था। सामने थाना होने के कारण रात बड़ी डरावनी लगती थी, जिसका कारण यह था कि उन दिनों चारों तरफ सेंध मार चोरों का बड़ा आतंक था और कोई न कोई चोर रोज ही थाने में पकड़ कर लाया जाता था। थाने का दरोगा लगभग हर रोज ही रात के सन्नाटे में ऐसे गिरफ्तार चोरों को थाने की छत पर ले जाकर बहुत मारता था। फिर वे विश्लेषण करने लगते थे कि सुरती खाने से दर्द कुछ कम होता था। कहा जाता था, ये चोर मार से कराहते हुए बहुत जोर जोर से चिल्लाते थे। उनकी चिल्लाहट से न सिर्फ मैं डर जाता था, बल्कि अत्यंत संवेदनशील हो उठता था। नाना की बस्ती वाले कहते थे कि थाने का दरोगा बड़ा खूंखार ठाकुर है, वह चोरों को सुरती खिला खिला कर मारता है। फिर वे विश्लेषण करने लगते कि सुरती खाने से दर्द कुछ कम हो, महसूस होता है। सुरती खिलाकर की जाने वाली चोरों की मार मुझे और भी विचलित कर देती थी। परिणाम स्वरूप पुलिस से डरने के साथ साथ उनसे घृणा भी करने लगा। इस प्रक्रिया में एक रात को एक व्यक्ति थानेदार की मार से एकाएक जोर जोर से रोने लगा, किंतु अगले ही क्षण वह एकदम शांत हो गया। रोने की कराह तथा शीघ्र ही रहस्यमय चुप्पी से सभी लोग अचंभित थे। इसके बाद उस रात को थाने की छत से कोई आवाज़ नहीं सुनाई दी। सुबह दो सिपाही तरवा की उस दलित बस्ती में आकर सबको चेतावनी देते हुए कहते रहे, कि थाने के दरोगा या किसी के बारे में किसी से कुछ भी न कहें, वरना सबको सुरती खिलाई जाएगी। पुलिस की सुरती का मतलब था प्रलय। हुआ यह था कि थाने की छत पर मार खाता खाता एक मुजरिम नीचे गिर गया और अविलंब मर जाने की वजह से उसकी चिल्लाहट यकायक बंद हो गई। इस मृत्यु से पुलिस का आतंक ऐसा फैल गया था कि मैं नाना के घर घर से थाने की तरफ निगाह फेरते ही डर जाता था। इस बीच गर्मियों की छुट्टियां समाप्त होने वाली थीं। मैं तरवा से वापस अपने गांव चला गया और मेरी मुर्दहिया एक बार फिर मेरे पास आ गई। इस अंक में यहीं तक, अगले अंक में इसका आधा हिस्सा पूरा होगा। धन्यवाद।